आज हम मैट्स मैजिक याने गणित की चेप्टर नमबर 10 स्टार्ट करेंगे सबसे पहले ये पेज में आपको दिखा रहा हूँ इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको इस पेज में यहाँ पे देखिए इस किनार में एक कॉर्णर पे एक डिजाइन बना हुआ दिख रहा है ऐसा ही एक डिजाइन यहाँ सामने बना हुआ दिख रहा है ऐसा ही एक डिजाइन यहाँ नीचे बना हुआ दिख रहा है और यहाँ पर भी एक डिजाइन इस तरह का बना हुआ दिख रहा है यह डिजाइन चार उत्रा फिस पेच पर बना है इसी तरह हमारी टैक्स बुक के कवर पेच पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे हम घर को सजाने के लिए तूरन लगाते हैं उस तरह की तूरन बनी हुई है या अगर हम मैच की बात करें तो यहाँ पर उल्टे याने अपोजिट ट्राइंगल्स बने हुए दिख रहे हैं और इन ट्राइंगल्स में नंबर लिखा हुआ है वन थ्री फाइव सैवन नाइन तो यहाँ आगे इसी तरह हमको आगे बढ़ते जाना है जैसे वन के बाद टू होता है टू नहीं है थ्री आगया थ्री के बाद फोर होता है फाइव आगया फाइव के बाद सिक्स होता है सैवन आगया सैवन के बाद एट होता है नाइन आगया अब नाइन के बाद टैन होता है तो यहाँ पर एलैवन आना चाहिए इस तरह से हम पता लगा सकते हैं कि एक pattern में आगे क्या होना चाहिए यहां देखिए सीडियां बनी हुई है stair और इस ladder पे कुछ number लिखे हुए है 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 तो यहां पर हम देख सकते हैं कि 10-10 करके आगे 10-10 number आगे बढ़ते जा रहा है increasing order में है और 20 के बाद 30 आया 30 के बाद जैसे हम 10 का डेवल पढ़े 10-2, 20, 10-3, 30, 10-4, 40, 10-5, 50, 10-6, 60, 10-7, 70, 10-8, 80, 10-9, 90, 10-10, 100 तो यहां पर इस last block में 100 means 100 आना चाहिए तो इस तरह से यहां पर एक pattern मना हुआ है जो चीज शुरू के दो figures में है वही आगे के उसके दो figures में है इस तरह यह हर figure में हमें same pattern दिखता है अब यहां पर हम आते है 24 के बाद में हाँ 27, 25, 26, 27, 25, 26, 27 फिर 3 finger हम आगे count करेंगे 27 से 28, 29, 30 फिर 3 finger add करेंगे 30 से 31, 32, 33 फिर आगे 3 add करेंगे 34, 35, 36 अब 36 में आगे हम 3 add करेंगे 37, 38, 39 तो यहां पर 39 आजाएगा इस तरह हम देखते हैं कि हर जगे पर 33 प्लस करते जा रहे हैं तो हमको अगला number मिलते जा रहा है इसे हम pattern कहते हैं अब last वाले पर आते हैं हमको एक row प्याने रसी बनी है और उसमें circle बने हुए हैं और यहां हम number लिखे हुए है 5, 10, 15, 20 इसे थोड़ा हम ध्यान से देखे तो हमें यहां नजर आएगा 5, 105, 5, 2, 10, 5, 3, 15, 5, 4, 20 तो next जो है वहाँ 55 जा याने 25 आना चाहिए जब हम देखते हैं कि एक ही तरह से picture, photo, संख्या, alphabet आगे बढ़ रहे होते हैं तो उसे हम कहते हैं pattern आज हम start करेंगे page number 144, 124, chapter number 10, play with patterns यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरह के wires हम कहीं पर देखे हैं जहां हम मेड या फैंसिंग देखते हैं वहाँ इस तरह wire होता है और बीच में tail की तरह का shape बना हुआ होता है और यह बार बार वैसा ही चल रहा है दूसरा photo हम यहाँ देख रहे हैं इस photo में हमारे घर में देखा होगा हमने खिड़की होती है खिड़की पर इस तरह का grill लगा हुआ होता इसमें एक ही design पहली बार दूसरी बार तिसरी बार चौती बार फिर वही design नीचे बनाएं फिर वही design नीचे बनाएं 9, 10, 11, 12 वही design नीचे बनाएं 13, 14, 15, 16 तो यह design है इसी को बार बार लगाया हुआ है यह भी एक pattern है नीचे वाला picture देखिए एक snack का picture बना हुआ है snack की body बनी हुए है और इसके उपर यह जो spots बने हुए है यह देखिए जो design बना हुआ है वो पूरा आगे तक वैसे ही बनता हुआ जा रहा है तो यह भी एक pattern आपने घर पे अपने मम्मी के साडी में भी कभी दिखा होगा साडी में इस तरह के design बने होते हैं यह design भी एक pattern की तरह है चलते हैं आप देख रहे हैं कि एक मोर बना हुआ है यह नीचे के तरफ उसका मुह है दूसरा जो मोर बना है इसका मुह इसका मुह वापस पहले वाले जैसा है इसका मुह फिर इस दूसरे वाले मुह के तरह है इसी तरह है यह pattern पूरा चल रहा है इन आजाते हैं पेज नंबर 146 पर यहां पर एक पिक्चर को देखिए I have met some patterns of picture I have used a rule for each pattern अब यहां एक हम को इससे rule निकालना है boy boy कितने boy होगा है two boy फिर one girl boy boy two boy one girl boy boy two boy how do boy but they have two boy one girl two boy one girl two boy अबorthा करा ननाचिये one girl the rule for this pattern is there is one girl after every two boys than this is repeated यहां पर रहर दो लेलकों के बाद एक लड़की हैं हर दो लेलकों के बासे अहनकों के बाद भी एक लड़की हैं इस rule को यह follow करते हुआ यह एक pattern बना हुआ है अगला पैटन हम यहां देखते हैं एरो बनाया उपर की तरफ है अगला एरो नीचे की तरफ है फिर एरो उपर की तरफ है नीचे की तरफ है फिर एरो उपर की तरफ है फिर नीचे की तरफ है यह एरो अप एंड डाउन उपर जा रहा है और नीचे आ रहा है in this pattern there is one arrow up and one arrow down then this is repeated और यह एक एरो उपर जा रहा है एक नीचे आ रहा है और यह इसको बार बार रिपीट किया जा रहा है अगला पिक्चर यहां हम देखते हैं और given below are some patterns figure out the rule for each and continue the pattern यहां आप देख रहे हैं एक pot रखा हुआ है फिर दूसरा pot रखा हुआ है पहला pot में color रही है दूसरे pot को dark color किया है फिर third part को light color है फिर fourth part को dark color किया है ऐसे ही फिर यहां पे हमें part बनाना जिसपे light color रहेगा फिर यहां dark color रहेगा फिर यहां light color रहेगा नेक्स जो है यहाँ पर हम देखते हैं ए ए बी ए ए बी ए ए बी जैसा यहां हमने उपर देखा था दो लड़के फिर एक लड़की दो लड़के फिर एक लड़की वैसे ही दो बार ए एक बार भी दो बार ए एक बार भी दो बार ए एक बार भी यह pattern इस तरह से चलेगा अब हम आते हैं यहां हम देखते हैं circle के साथ एक flower की एक पत्ति या leaf बनी हुई है फिर second figure में 1 से ये कितने हो गए है 3 याने 2 बढ़ गए है फिर third figure में 3 से ये हो गए है 5 याने फिर 2 बढ़ गए है तो यहां पर 1, 3, 5 फिर next picture में 1, 3, 5 अब इस pattern को हम ऐसे ही आगे बढ़ाएंगे 1, 3, 5 के form में तो यह pattern ऐसे ही आगे बढ़ेगा यह circle बना हुआ है इसमें हमने 1 leaf बना दिया फिर वापस circle बना है 1 leaf तो बना हुआ था दोनों साइट 2 leaf और आगे और फिर last में जो 1 leaf के दोनों साइट 2 leaf से वाँ नीचे भी 2 leaf और आज जाएंगे यह pattern complete हो जाता है next हम दी देखते है इसमें एक square बना है और बीच में क्रॉफ लगा करके 1, 2, 3, 4 rectangles बने हुए हैं और इस pattern को पूरा करने के लिए आगे के box में भी पहले हम ऐसे ही four rectangles बना लेते हैं